Negative thoughts affect our body. हमें ये नहीं पता होता कि हम अंदर ही अंदर जो सोच रहे हैं उसका क्या भुगतान हमें भुगतना पड़ेगा। बस हम सोचते चले जाते हैं और फिर परेशान ये सोचकर भी होते रहते कि ये मेरी ज़िंदगी में बीमारियाँ और परेशानियाँ आ कहाँ से रही हैं। मैं तो बहुत हेल्दी खाती हूँ, बहुत केयर करती हूँ अपनी, फिर भी ऐसा मेरे साथ क्यों हो रहा है? तो इसकी वजह है आपका नेगेटिव सोचना। किस तरह से? देखिए, जब भगवान ने हमें बनाया तो सेल्स जो है हमारी बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, तो उसमें भी पूरी शक्ति भरी, पूरी इंटेलिजेंस भरी। अब जो इंटेलिजेंस आप फील करते हैं कि मेरे अंदर बुद्धि है, मेरा मन है, जिसके अकॉर्डिंग हम डिसीजंस लेते हैं, इसी तरह हमारी body के हर एक सेल के पास इंटेलिजेंस है। तो जो मेन इंटेलिजेंस है, जब वहाँ से कोई चीज़ शुरू होती है, कोई थॉट क्रिएट होता है, तो पूरी body के सेल्स तक वो कम्युनिकेट हो जाता है। और जब एक इंटेलिजेंस नेगेटिव थॉट क्रिएट कर रही है तो पूरी body में जितने सेल्स हैं उन सब की इंटेलिजेंस नेगेटिव होने लगती है, उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट आने लगता है, वहाँ पर भी नेगेटिव थिंकिंग चलने लगती है। तो उस तरीके से हर सेल जो है वो अपनी पावर खोने लगता है। नेगेटिव सोचने की वजह से उसको अपनी पॉजिटिव फोर्स याद नहीं रहता, पॉजिटिव इम्पैक्ट याद नहीं रहता, और वो भी आ, अपना स्ट्रक्चर खराब करने लगता है और अपनी एनर्जी को लूज़ करने लगता है, जिसकी वजह से body में बीमारियां आनी शुरू हो जाती हैं। और एक गलती हम बहुत बड़ी ये करते हैं कि हम body की हीलिंग पावर को समझते ही नहीं, जानते ही नहीं, कभी पढ़ा ही नहीं, और दवाइयों पर विश्वास करते हैं, सोचते हैं कि दवाइयाँ हमें हील करती हैं, दवाइयाँ हमें ठीक करती हैं। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। दवाइयाँ सिर्फ और सिर्फ बाहरी इन्फेक्शन को आने से रोकती हैं। मान लीजिए कोई ज़ख्म हो गया है, हीलिंग तो body ही उसकी करेगी, लेकिन दवाई लगाने से सिर्फ ये होगा कि आउटर डस्ट या कुछ भी बैक्टीरिया वायरस उसके ऊपर अटैक नहीं कर पाएंगे, और करेंगे तो वो अंदर नहीं घुस पाएंगे, और अंदर घुसे भी तो इनएक्टिव हो जाएंगे, हम पे असर नहीं होगा। दवाई उस बैरियर को क्रिएट कर देगी ताकि वो बाहर के बाहर रहें, इन body के अंदर ना एंटर करें। तो मेडिसिन ने सिर्फ बैरियर क्रिएट किया है, हीलिंग नहीं की है। हीलिंग करना body का काम है। अगर किसी को डिजीज़ है कोई और वो दवाई लेके ये सोचे कि मैं ठीक हो जाऊंगा, और खूब नेगेटिव विचार है कि मैं ठीक नहीं हो पाऊंगा, पता नहीं कैसी बीमारी मुझे लग गई है, तो दवाई तो अपना असर नहीं दिखा सकती, क्योंकि हीलिंग करनी है body को, हमारी इंटेलिजेंस को, जो भगवान ने हमारे अंदर नेचुरल हीलिंग पावर डाली है, उससे हमें ठीक होना है। और हमने उसे इंटरप्ट कर दिया, हमने उसे ख़राब कर दिया नेगेटिव सोच सोच कर। तो इस सोच को आज बदलिए ताकि body की जो हीलिंग पावर्स है वो फुली एक्टिवेट होकर अपना काम करें। रिपेयर वर्क, डैमेज जितना भी कंट्रोल है, आपकी एजिंग तक कंट्रोल हो जाएगी। हर चीज़ आपकी लाइफ में अच्छी हो सकती है अगर आप इस नेगेटिव थॉट पैटर्न को बदल दें।
और सबसे पहले इस थॉट पैटर्न को कब बदला जा सकता है? जब आप इसको आइडेंटिफाई कर लें, जब आप इससे अवेयर हो जाएं, तभी आप इसको बदल पाएंगे और पॉजिटिविटी की तरफ जाएंगे। पॉजिटिव होना बहुत अच्छी बात है और आपकी body पर भी इसका रिज़ल्ट नज़र आता है। जो लोग अक्सर बहुत अच्छा सोचते हैं, जिनके विचार अच्छे होते हैं, अच्छी किताबें पढ़ते हैं, आप उनकी फ़िज़ीक देखिए और उनका ग्लो देखिए फेस का, ऑटोमेटिक नेचुरल होता है वहाँ पर, वो कुछ भी नहीं करते। और वहीं कुछ लोग बहुत नेगेटिव सोचते हैं और फुल मेकअप करने के बाद भी उनको कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता कि वो सुंदर दिख रहे हैं। तो ये किस चीज़ का प्रभाव होता है? ये सारा जो इम्पैक्ट होता है वो हमारे थॉट्स का होता है। अगर इन थॉट्स को संवार लिया जाए तो body में बीमारी नहीं आ सकती। और अगर पहले से बीमारी है और आज आप अवेयर हो गए अपने थॉट्स को लेकर, तो आपके पास, हमारे पास ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि कैंसर तक लोगों ने ठीक किया है खुद बिना दवाओं के। हाँ, दवाइयाँ अगर ली हैं तो सपोर्ट के लिए ली हैं, और बहुत सारी नेचुरल हीलिंग थेरेपीज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी आप हेल्प लीजिए, लेकिन थॉट्स को अच्छा आपको करना ही होगा। ये मस्ट have है, इसको आप कभी इग्नोर नहीं कर पाएंगे। और इसके ऊपर और रिसर्च कीजिए और पढ़िए और जानिए। बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगने वाली है, बहुत छोटी सी दूरी पर गूगल में जाकर आप सब कुछ देख सकते हैं कि कैसे आपके थॉट्स आपकी body को अफेक्ट कर रहे हैं। होप ये वीडियो पसंद आया होगा और प्लीज़ इस काम पर ज़रूर, इस टॉपिक पर रिसर्च कीजिए और अपनी लाइफ में बेनिफिट लेकर आइए। Thank you.